Hello देस तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Windows Form के बारे हैं बताने जाओ तो यह मेरा पहला वीडियो है Windows Form का तो चली देखते हैं तो सबसे पहले यहां पे Visual Studio open करते हैं और इसकाद यहां पे देखिए Windows Form का मैंने important point यहां पे create कर दिया है यहां पे देखिए Windows Form is an interface where we can develop application and यहां पे हम application को develop कर सकते हैं और यहां पे add कर सकते हैं control other items in the form में तो चली देखते हैं तो सबसे पहले Windows Form को create करने के लिए आपको fire type में जाना पर एगा उसके अधनी है तो यहां पे project यहां पे देखिए Visual C-Solve यहां पे select है और उसके बाद यहां पे देखिए मैंने console application में बहुस दरा वीडियो बना चुकता हूँ तो यहां पे पहला वीडियो में बनावा है Windows Form application में तो यहां पे project का जो भी एक meaningful name देखिए Windows app कर देते हैं उसके बाद यहां पे इस location में store होगा और solution का नाव है WinApp टेक है और चले यहां पे ok करते हैं तो यहां पे developed application तो यहां पे control को add कर सकते हैं और item को तो यह देखिए by default to जो part होता है Windows god application का यह खूल गया है और चले यहां पे यह सारा क्या और यहां पे ग non-ori यहां पर अलफाबेट है, यहां पर प्रोपरटीस है, यहां पर इवेंट है तो यहां पर दीकिए जो फॉर्म लिखा हुआ यहां पर टेक्स्ट, सबसे बहुए इसको कैंसल करते हैं यह वाले पार्ट को, इसको कोई जड़त नहीं है, इसको तो अब बराक कर देते हैं धीकिए, अब यह सारे यहां पता चलड़ा है, यहां में छिख्स्ट पर लिकाओ है, न cricket फाल् pesos को लिखा है, ओ कर यहां पर आपको देना है यहां पर यहां पर अब इस तरह के द cycls के दिने में ने च्कार उसके बाद with know और यहां से Windows की फॉर्म को घटा सकते हैं यहां पर size को बढ़ा सकते हैं यहां से और यहां पर एक property होगा लॉक करने का property होगा यहां पर locked जो है यहां पर false दिया है अगर आपके इसको true कर देते हैं इसके अदिकिए अब यहां पर यह option जो भी था वो खता होगा भी size को बढ़ा खटा नहीं सकते हैं यहां पर दूसरा property है यहां पर lock करने के बाद size को windows के पौक के size को बढ़ा नहीं सकते हैं चलिए इसको unlock कर देते हैं अनलॉक में पर पॉस्ग कर देते हैं यहां पर अगर यहां पर देखिए टाइटल भी है यहां पर टाइटल को आप जूम भी कर सकते हैं अब देखिए इसका नाम क्या है यहां पर इसका नाम है फॉर्म वन इसको हम कर देते हैं यहां पर इसका नाम जो है यह तेंग हो जाएगा जैसे अगर हम इसके double click करेंगे तो यहाँ पर form का load जो event है यहाँ पर यह खुल गिया और यहाँ पर दिखें फर्म यहाँ पर change लिए यहाँ पर यहाँ पर change करने से यहाँ पर नाम का यह change करने से उसके बाद यहाँ पर देखें यहाँ पर हम we can add control other items in the form यहाँ पर control हम add कर सकते हैं यहाँ पर tool box में जाते हैं यहाँ पर button control आपको सिर्फ track करना है यहाँ पर चल जाएगा उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर level भी आप track सिर्फ को double click करेंगे तब यह चल जाएगा तो दो option है यहाँ पर एक double click करेंजी दूसरा यहाँ पर track किजए यहाँ पर list भी अगर आना तो list भी यहाँ पर आ जाएगा तो यह से control यहाँ पर ला सकते हैं और जैसा प्रोजेक्ट में requirement होका वाइसा यहाँ पर code लेक सकते हैं तो यहाँ सबसे पहला वीडियो इसलिए इसके भी चड़त नहीं और यह सब प्रोपर्टी हैं एक करके बताऊंगा अभी तीचार प्रोपर्टी मैंने साइब बताया है अभी चस्ट चलिए यहाँ पर form के load event पे कुछ प्रोपर्टिया देखते हैं यहाँ पे हम एक डायलोग रिजर्ट एक क्लास होता है ठीक है डायलोग रिजर्ट इसको हम इंटर करते हैं उसके अब यहाँ पे इसका नाम देते हैं डिया उसके बाद यहाँ पे message box यहाँ पे दिखें so method है so method यह इसका क्या method used to open windows form और यहाँ पे एक चीजा हो यहाँ पे यह जरूर रहा और यह name space चरूर ना चाहिए जैसे आप पे और यह इसकी चरूरत नहीं है इसको ट्रीट करते हैं और इसको हम comment करते हैं इसको नहीं यह name space को अभी आप पे देखिया direct message box और dialogue result है यह तो लोगा जो भी predefined class ही है तो इसका जो भी properties है यह इसके अंदर और जो भी इसका code है इसके अंदर लिखाइगा यह name space के यहां पे यह name space पे आपके यह name space बड़ेगा अब देगे इसके अंदर हम लिख रहा है रिसाइस the size form 3両, 4m, 4m, , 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 3 of the , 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 यहां पर box button, यहां पर dot कर देते हैं, यहां पर देखें इतना सा option है, तो यहां पर हम कर देते हैं, yes, no cancel, उसके बाद यहां पर message, यहां पर message box icon, यहां पर dot देते हैं, तो यहां पर इतना साथ है, कोई भी आप ले सकते हैं, यहां पर information नहीं कर देते हैं, उसके बाद message default button, टीक है, dot करते हैं, यहां पर button 1, button 2, button 3, यहां पर इसके लिए, अब देखें, यहां पर it को लिखते हैं, अब यहां पर if statement का हम use कर दें, form के अंदर, if statement के बादे में इस console application के बहुआ ही, बहुंत बहुत बहुत अदा डिकर्स कर चुके हैं, जब जब चेंज इस नहीं है, जिए हम यह डाइडो की डिजर्ट करते हैं, उसके राद यहाँ पे, अगर इतना सा उप्षिन है, यह स्के राद यहाँ पे, मैसेज बॉक्स तरना है, आप यह बस्को मैसेड काल कर रहें, और यहाँ पे you click, यहाँ पे अगर मैसेड करेंगे, you click in yes button, यहां पर यहां पर यहां सिर्फ statement को यूज करें पिर यहां पर dr double equal to dialogue result dot यहां पर arrow कर देते हैं इसके बार यहां पर message प्रिंट कराएंगे, message box, dot, यहाँ पर show method करना है, उसके बाद यहाँ पर हम प्रिंट कराएंगे, you click no button, फिर से यहाँ पर as, f, उसके बाद यहाँ पर दिया double equal to dialogue result, फिर यहाँ पर इस बार cancer को साकर है, cancer, यहाँ, message box, dot, यहाँ यहाँ, your corrected cancel button, तो यहाँ पे, देखिए सबस्छा से ठीक है, आप एक को एरोर्स हो रहा है, आप एक को सब्सक्राइब लग दिए हैं, तो यहाँ पे एक थोड़ास कोड लान लेख दिया है, तो जबी आप, अपहले आप इसको क्या करते हैं, बिल्ट सॉलिसन कर देते हैं, तो यहां पी कोई error नहीं है सबसे पहले, solution build हो गया, यहां पी कोई error नहीं succeed हो गया तो यहां पे छोड़ा सा program मैंने लिखा है जिसमे प्रोग्राम एक form load होगा तब यह सब और button of form जब load होगा तो यहां पे cancel और yes no का option आएगा यहां पे आउर जिसमे लिखे यहां पे execute होगा तब यहां पे एक form load होगा तो यहां पे एक imp title तो यहां पे resize form यह पहला part है यह वह resize form है तो यहां भी डिसक्रे होगा है यहां पे title है यह गोला part इसके रोट यहां यहां पे message box, यहां पे yes, no और cancer का है, तो अगर आप click किजाएगा yes button यहां पे लिखिए you collect on yes button, तो यहां पे यहां पे yes, यह condition सही हुआ, तो यहां पे यह पिरिट होगा, ठीक है, तो पिर से यहां पे लिखिए, देखिए, resize form यहां पे आगया, तो यहां पे लिखिए, you collect no button, फिर से execute करते हैं, तो यहां पे, you collect cancel button, तो यहां पे cancel वाला part succeed होगी, तो यहां पे यहां पे dialogue result है, तो यहां पे message box है, इसके आद यहां पे dialogue result है, ठीक है, तो यह भी एक class है, इसके वारे में देरे देरे करके हम पढ़ेंगे, आज के video जबी है, वो देमेंस्टेट करना पहला प्रोग्राम लिखना था, मेरा यह इटेंसर था इस वीडियो में, तो यहां पे एक चीज़ और बदा दू, यहां पे सो और सो direct method, use to open the windows form, तो यह काम करता है, windows form को open करने के लिए, और load event is the most popular event, ठीक है, यह form का, जो भी load event जो है, यह इसको load event कहते है, यह form का load event है, सबसे important of MS load event है, ज़या तो प्रोग्राम इस इसे में, load event में काम क्या करता है और यहां पे, और बीच अगर, अगर विंडोस form, load on the screen, यह अगर होता है, और यह default window form है, यहां भी default है, ठीक है, यह व्ला part तो यह पहला, वीडियो थो, विंडोस form से related, तो मैं आसा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इस वीडियो मैंने बताए कि, कैसे message box और dialogue box का use करके, ठीक है, और form को load करना, उसमें, cancel, yes, no का जो भी information है, इसको display करना, और उसमें title display करना, इस तरए प्लास की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नीव वीडियो में, नीव डापिक साथ, thank you